हेलो my YouTube family, कैसे हो? राधे राधे सभी को, नमस्ते फ्रेंड। तो देखिए, ये संजोग की बात ही होती है कि हम दोनों आज पूजा करने बैठ गए एक ही साथ में। ऐसा हुआ कि ये पहले आ चुके थे, मैं बाद में आई थी। आप बताइए फ्रेंड, कैसे हो? मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मेरे परिवार में सभी ठीक हैं। आप बताइए, आपके परिवार में सब अच्छे हैं? तो मेरा सभी को, छोटे बड़ों को सभी का नमस्ते, छोटों को बहुत ढेर सारा प्यार। तो देखिए, आज मेरा ब्लॉग है शनिवार का। तो मैं बस यहाँ पर जप करूँगी, फिर उसके बाद करूँगी माला। अभी मेरे हस्बैंड माला कर रहे हैं, मैं भी माला करती हूँ। और मेरी बेटी की यहाँ पे साइकिल रखी हुई है, वो चला रही थी सुबह सुबह जग कर। मैंने बोला बेटा इसको रख दे, अभी सुबह सुबह मत चला। तो फ्रेंड, एक न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत है। पूरा ब्लॉग देखा करिए, आप लोग देखते नहीं हैं, बीच में स्किप कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैं पहले सबसे पहले दो एक एक्सरसाइज करती हूँ, मतलब कपालभाति करती हूँ, मैं व्यायाम करती हूँ। वो करना बहुत ज़्यादा हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद होता है, तो इसलिए करना भी चाहिए। कपालभाति ज़्यादा फ़ायदा रहता है, तो मैं उसी को ही करती हूँ। तो बस मैं यहाँ पे दो से चार करती हूँ, पाँच कर लेती हूँ समथिंग। तो देखिए, रामदेव बाबा बताते हैं कपालभाति सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है ये व्यायाम। तो देखिए, मैं यहाँ पे करती हूँ माला। अब मैं ना दिन में वॉइस ओवर करती हूँ, अगर अदर अदरवाइज़ आवाज़ आ रही होती है उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ मैं। मेरे पास अभी कोई माइक नहीं है, तो इसलिए मैं अपने मोबाइल से ही वॉइस ओवर करती हूँ, उससे थोड़ा इधर उधर की आवाज़ आ जाती है। मैं माफ़ी चाहती हूँ, मैं क्या करूँ, अभी मैं मैं लेके नहीं आ पाई हूँ, क्योंकि आप लोग मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे, मेरे इस ब्लॉग पर व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, तो मुझे ऐसा लग रहा है पता नहीं मैं सक्सेस हो पाऊँगी नहीं यूट्यूब पर। आप लोग मेरा सपोर्ट करोगे तो मैं एक दिन पक्का हो जाऊँगी। मेरे ब्लॉग बहुत कम, मतलब व्यूज़ कम कम आ रहे हैं ब्लॉग पर, मैं इसलिए कुछ भी नया सामान ख़रीद भी नहीं रही हूँ। तो बस यहाँ पे पूजा कर ली, उसके बाद मैं बच्चों को यहाँ पे नाश्ता करा देती हूँ। इसने कैमरा देखिए, इसने मतलब कैमरा ऑन देखा और ये कितनी ज़्यादा खुश होके मगन होके सो से नाच रहे। अगर बच्चे स्कूल नहीं जाते हैं ना तो बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं। तो बस तीनों बेटियां जग चुकी हैं, सुबह सुबह का टाइम है, आठ बज रहे हैं। तो मैंने नाश्ता करा दे रही हूँ। अगर वैसे अगर इसने इन्हें स्कूल जाना होता तो लेट से जगती, आज इन्हें स्कूल नहीं जाना है तो जल्दी जग रही हैं, जल्दी जग गई थी। और देखिए यहाँ पे ये ना मतलब ऐसे तो एक दो मच्छर खा जाते हैं तो खुजली करने लगती है। ऐसा मौसम चल रहा है, कभी बारिश कभी धूप, ये बात इस वाले मौसम में मच्छर बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो बस देखिए दोनों हाथों से एक को छोटी को दे दूँगी वृंदा को, और फिर सृष्टि को खिलाऊँगी।
अगर एक छोटे छोटे बच्चे एक साथ होते हैं घर में दो तीन तो उनको लगता है कि मम्मी मुझे खिलाओ, पहले मुझे खिलाओ। और बस मैं उसको हाथ में लेके बैठी हूँ, पहले इसको खिला दूँ। ये तो मेरी छोटी वाली बेटी ना मानती ही नहीं है, गुस्सा हो जाती है। कह रही, मम्मा, मैं आपका हाथ खा जाऊँगी। मैंने कहा, खा जाना मेरा हाथ। ये बहुत ज़्यादा गुस्सा रहती है, सबसे ज़्यादा लाड मेरा इसी पर है, यही मेरे पास रहती है। तो देखिए, मैं वृंदा को भी दे दिया एक टोस यहाँ पे। उसे चाय में भिगो के दे दिया है, वो भी जग के अभी आई है तुरंत और बड़ी वाली अपने खुद हाथों से पी लेती है, खिला ले, खा लेती है। छोटी वाली को मैं खुद से खिला देती हूँ, क्योंकि जब मेरे पास टाइम होता है तो मैं खुद हाथों से खिला देती हूँ। और हमेशा ही मैं इससे बोलती हूँ कि सीधे पैर करके खाया कर, बैठ जाती है ऐसे ही। बच्चों को थोड़ी थोड़ी ऐसी आदत होती है बचपन में। तो देखिए ऐसे बैठती है हमेशा ही। मैं कहती हूँ, बेटा ठीक से बैठा कर, पैरों को अच्छे तरीके से बैठना खाना चाहिए हमें। सही और सही दिशा में बैठ के खाना चाहिए। और सबको ना घर में ये वाला मौसम है और कभी बारिश, कभी धूप, इस वाले मौसम से सभी को मतलब खांसी जुकाम सा हो रखा है। ये वाला अब ये वाला फ्लू फैल जाएगा। पहले आँखों वाला फैला था, अब ये वाला फैल जाएगा। क्योंकि मौसम चेंज होता है ना, तब ये वाला बच्चों में अक्सर होता है। उसके बाद मैं यहाँ पे धुलती हूँ कपड़े। सारा प्रोग्राम हमारे यहाँ पे हुआ था मतलब प्रोग्राम के बाद बस इतना सारा कपड़ा हो गया था। दो दिन मैंने धुले नहीं थे कपड़े। तो मैंने सोचा चलो आज मैं कपड़े ही धुल देती हूँ। शनिवार और रविवार को सारे कपड़े इकट्ठे हो जाते हैं दो दिन के। अब अगर आप धुलो तो ड्रेस भी इकट्ठी हो जाती हैं बच्चों की। तो इसलिए मैं ड्रेस को पहले इकट्ठे एक साथ निकाल लेती हूँ। अलग जो वाइट वाइट कपड़े होते हैं वो मैं पहले चक्कर में डालती हूँ मशीन में। जो अंथा कलर वाले होते हैं वो उनको मैं दूसरे चक्कर में डालती हूँ क्योंकि अगर वाइट के संग और कोई भी वैसा मतलब कोई भी कपड़ा का कलर छोड़ेगा तो सारे कपड़े ख़राब हो जाते हैं। और मैं जो वाइट कपड़े होते हैं उन्हें दो चक्कर लगाऊँगी और वैसे रंगीन होते हैं डेली यूज़ वाले, वैसे उन्हें एक एक चक्कर लगा के वैसे उन्हें निकाल देती हूँ। तो बस मेरा यहाँ पे चल रहा है, घर का ही काम है, आज सुबह सुबह बस करने लगी थी, बस पहले कपड़े धुलती हूँ, उसके बाद खाना बनाऊँगी, क्योंकि कपड़े एक तरफ़ धुलते रहेंगे, उसके बाद फिर मैं खाना बनाने, बना लूँगी।
हेलो फ्रेंड, राधे राधे, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो मेरा ब्लॉग स्टार्ट हो चुका है पूजा पाठ से। तो बस मैं यहाँ पर धुल रही हूँ कपड़े। आज है शनिवार शनिवार है लेकिन बच्चे स्कूल नहीं गए थे। तो रात को थोड़ा लेट सोए थे और जग भी नहीं रहे थे तो मैंने इसलिए भेजा नहीं और मैं यहाँ पे कपड़े धुलती हूँ आज। दो दिन के कपड़े हो गए थे, वैसे आज मुझे टाइम मिला है धोने के लिए। आगे ब्लॉग में बने रहिए, पूरा ब्लॉग देखना आप मेरा। बीच में बिल्कुल स्किप मत करिए और प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट बना दीजिए अपना। आप पूरा वीडियो देखा करिए मेरे फ्रेंड। चलिए आगे दिखाती हूँ। आज मैंने बेसन की कतली की सब्ज़ी बनाई थी, कितनी टेस्टी यम्मी। आप पनीर भी भूल जाएँगे, इस तरीके से बनाई थी मैंने। तो चलिए मिलती हूँ आगे ब्लॉग में आपसे।
लीजिए, मैंने अपने बच्चों को भी यहाँ पे नहला धुला दिया, कपड़े भी पहना दिया, बस इनकी मस्ती यहाँ पे चालू हो गई।
हम नहा लिए हैं।
घर पे रहते हैं तो बच्चे उदम ज़्यादा करते हैं और साइकिल चला रही है बस। इसको अब आने लगा है साइकिल चलाना। मैं तो ये सोच रही थी मैंने तो खामा खा ही मंगा ली है, मम्मी ने वैसे ही भेज दी है, वरना पता नहीं चला पाएगी नहीं। वन लेकिन ये ना चलाना सीख गई है। देखिए अपने खुद अपने आप अपने आप ही चला लेती है। तो बस अभी गोल गोल घुमा रही है, क्योंकि शहरों में ज़्यादा बड़ा मकान नहीं होता है और जगह भी नहीं होती है, सारी जगह में रखा होता सामान। तो बस उसके बाद मैं आगे खाना बनाने के लिए, और आज मैं बना रही हूँ राजस्थानी फेमस, राजस्थान में बहुत ज़्यादा ये सब्ज़ी बनती है। बेसन की कतली बनाने वाली हूँ। मैंने यहाँ पे ली थी एक कटोरी बेसन, उसका अच्छे से घोल बना लिया। जो बेसन बनाते हैं उससे गाढ़ा घोल बनाना है हमें। उसमें डाला हल्दी, मिर्च, नमक, और देखिए कितना गाढ़ा घोल है मेरा। और ज़्यादा गाढ़ा हो गया था, थोड़ा इसमें पानी भी डाल दूँगी, क्योंकि ज़्यादा ना गाढ़ा होना चाहिए ना ज़्यादा पतला। तो इसको ना तेज़ गैस पर बस चलाती रहूँगी चलाती रहूँगी। अभी थोड़ी देर में बनेगा, जब गाढ़ा हो जाएगा तब मैं इसको उतार लूँगी। इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। मैंने इसमें हल्दी डाला हुआ है ना अभी। दोबारा से बता दूँ इस बेसन में क्या क्या डालते हैं। नमक, हल्दी और यहाँ पे थोड़ी सी मिर्च डाल लेते हैं बस। अभी ये घोल बना रही हूँ ना कतली बनाने के लिए, तो बस इतनी सारे मसाले डालते हैं हम। उसके बाद जो पेस्ट बनाएंगे टमाटर का, उसमें सारी चीज़ें मिला लूँगी मैं। आज इसको मैं बिना प्याज से बना रही हूँ, तो आपके साथ शेयर कर रही हूँ रेसिपी। तो देखिए बेसन ना तुरंत ही थोड़ी देर बाद, पाँच मिनट बाद गाढ़े होने लगता है। इसको ना बंद नहीं करना है, वरना इसमें लम्स पड़ जाएंगे। इसको ना चलाते रहना चलाते रहना है। और अभी देखो आपको लग रहा होगा इसमें तो गुठली पहले से ही पड़ी है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, गुठली नहीं पड़ेंगी। इसको चलाती रहूँगी ना तो अपने आप एकदम अच्छे से तरीके से हो जाएगा ये। अगर इतने बनने के बाद हमने अगर इसको रोक दिया ना चलाना, तो वरना इसमें ना ये ना कढ़ाई में भी लग जाएगा, इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी। आप देख सकते हो अब इसमें एक भी गुठली नहीं रही है। इसको चलाते रहते हैं ना तो एक भी नहीं रहती है, बिल्कुल अच्छे से बनता है। गाढ़ा पेस्ट बनाना है इसका। तो देखिए इतना गाढ़ा मैंने पेस्ट बनाया हुआ है यहाँ पे, और एक थाली में मैंने लगा लिया यहाँ पे तेल। उसमें मैं सारे बैटर को निकाल लूँगी, इसको अच्छे से फैला दूँगी। उसके बाद मैं बनाऊँगी यहाँ पे इसकी कतली सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। आज ये सब्ज़ी मेरे घर में सबको पसंद आती है, क्योंकि भाई हम रहने वाले भी राजस्थान के हैं, तो इसीलिए सबको पसंद आती है ये वाली सब्ज़ी। I hope आपको भी आती होगी ये वाली सब्ज़ी। तो बेसन से बनी हुई सारी सब्जियां भी अच्छी लगती हैं खाने में। पकौड़े होते हैं, पकौड़े तो सबको पसंद होते हैं। तो बस यहाँ पे मैं अच्छे से इसको फैला दूँगी। ये, ये बड़ी चमचा है, इसे ना फैले हुए नहीं बनता है। मैं अभी छोटी कचली से चम्मच से इसको फैलाऊंगी, आराम से फैल जाएगा। इसको ना दस से पाँच मिनट तक बस इसको रखना है और आराम से ये बैटर ना ठंडा होके अपने आप ही जमने लगता है। तो देखिए बेसन यहाँ पे जम गया था। अब बस इसकी कतली बना लेती हूँ मैं। और देखिए अभी आपको दिखाती हूँ कितनी अच्छे से कतली जमी हुई है। बहुत लोग ना डर जाते हैं कि हम पे नहीं बनेगा। मुझे नहीं, पहले मेरे पे ही नहीं बनता था ये वाली सब्ज़ी, लेकिन अब मैं सीख चुकी हूँ।
एक यूट्यूब चैनल ना एक ऐसा है, उससे ना सारी चीज़ें कुछ भी सीख सकते हो। मैंने तो बहुत कुछ सीखा हुआ है उसी से। यूट्यूब पर ही देखकर मैंने अपना चैनल भी खोला हुआ है। ये जो मैं आपको मेरा चैनल है Pooja Kumari Vlogs, इस ये ना मैंने यूट्यूब से सीखा है सारी कुछ एडिटिंग करना, सारी जो भी रेसिपी बनाती हूँ आपको शायद यूट्यूब से ही देखती हूँ। तो देखिए मैंने इतनी बड़ी कतली यहाँ पे कट कर ली हैं। मैं ना बस इतने बड़े पीस रखूँगी इन कतलियों के। और चलिए आगे दिखाती हूँ इनको किस तरीके से बनाते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है सरसों का तेल। जो नॉर्मल सब्ज़ी बनाते हैं डेली से थोड़ा तेल ज़्यादा लेना पड़ता है। इसमें डाल दिया है मैंने जीरा और थोड़े से खड़े मसाले डाल दिए यहाँ पे। और यहाँ पे जो टमाटर का पेस्ट बना के रखा हुआ था, टमाटर और हरी मिर्च का, वो डाल दिया है। आप ना इसमें प्याज का भी पेस्ट डाल सकते हो, लहसुन भी डाल सकते हो। मैं नहीं बना, डाला है क्योंकि मैं भोग लगाने वाली हूँ आज इस वाली सब्ज़ी से, इसलिए। तो देखिए मैंने अच्छे से टमाटर को यहाँ पे भूनूँगी, उसके बाद डाल दूँगी मसाले घोल कर। तो देखिए मसाला, टमाटर अच्छे से पक गया था, उसके बाद डाल दिया मैंने यहाँ पे मसाले, जो भी नॉर्मल मसाले होते हैं, हल्दी पाउडर, नमक, लाल मिर्ची, यहाँ पे डाल देना है और अच्छे से इनको भूनना है। हमारा मसाला अच्छे से भुनता है ना तो सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। यहाँ पे बस इस इतना ध्यान रखना है, सब्ज़ी का मसाला अच्छे से पकना चाहिए, उबाल भी अच्छे से आना चाहिए इसमें। तो देखिए उबाल आ गया था, मैंने इसमें कर दिया था पानी और देखिए अच्छे से पक गया है ये पानी। अब मैं इसमें डाल दूँगी यहाँ पे कतली जो मैंने कट करके रखी हुई थी। आप इन्हें इस तरीके से डाल सकते हो। पहले पानी को अच्छे से पका लेना, उसके बाद ही डालना, वरना क्या होता है, बहुत लोग इस तरीके से बनाते हैं कि पहले कतलियों को डाल देते हैं पानी में, वो घुल जाती हैं। लेकिन आप ये गलती मत करना। और देखिए यहाँ पे बस इसको मैं चला दूँगी और कोई नहीं कह सकता ये पनीर से अच्छी नहीं लगती, पनीर की सब्ज़ी अच्छी लगती है, ये भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये वाली सब्ज़ी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना इस तरीके से, मेरे तरीके से बनाकर। तो देखिए अच्छे से इसको अब ढक दूँगी, थोड़ी देर इसके पकने दूँगी, उसके बाद इसमें डाल दूँगी हरा धनिया। तो बस देखिए इसमें डाल दे रही हूँ साथ के साथ हरा धनिया, क्योंकि हरा धनिया भी पक जाएगा। मुझे वैसे तो ज़्यादा पसंद नहीं हरा धनिया, लेकिन सब लोगों के खातिर मैं अपने लिए नहीं डालूँ, ऐसा हो नहीं सकता है। मैं नहीं खाती हूँ तो क्या हुआ, सब घर में सभी लोग खाते हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पे डाल देती हूँ हरा धनिया। तो बस यहाँ पे देखिए हरा धनिया डाल दिया है और उसके बाद अभी इसको 10 से 15 मिनट तक पकाऊंगी, क्योंकि अच्छे से जो हमने धनिया डाला है ना वो भी पक जाएगा। इसका फ्लेवर सारे मतलब सब्जी में हो जाएगा ना, तो जब टेस्ट आएगा। और कितनी यम्मी दिख रही है ये वाली सब्ज़ी ना खाने में, और गर्मा गर्म फुलके मिल जाएँ चूल्हे के तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाएगा बिल्कुल। तो बस देखिए यहाँ पे बन रही है मेरी सब्ज़ी। और चलिए आगे दिखाती हूँ कितनी मतलब ग्रेवी वाली बनी थी ये सब्ज़ी, बहुत ज़्यादा टेस्टी। आप ज़रूर एक बार ट्राई करना इस वाली सब्ज़ी को।
तो देखिए कैसी मैंने आधी मैंने अपनी सासू माँ को दे के आ चुकी हूँ, आधी मैंने ली अपने लिए रख ली है। और बस यहाँ पे देखिए कितनी यम्मी बनी है सब्ज़ी। फ्रेंड, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना ये वाली रेसिपी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट कर देना। आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हो, कमेंट करके बताना आप लोग रेसिपी कैसी लगी।